अगर आप कोई नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो यह बिजनेस शुरू करें। घर में पैसा पानी की तरह आएगा। वर्तमान में बाजार में पर्यावरण अनुकूल इलेक्ट्रिक वाहनों की मांग बढ़ती जा रही है। पूरे भारत में बैटरी से चलने वाली स्कूटी, चार पहिया वाहनों का बाजार बढ़ रहा है। ऐसे में ईवी chargingstation शुरू किया जा सकता है। ईवी चार्जिंग कंपनी के एक अधिकारी ने कहा, ev chargingstation स्थापित करने के लिए आपको भारत सरकार के विशिष्ट दिशा निर्देशों का पालन करना होगा, तभी आपको लाइसेंस मिलेगा। इसके अलावा इस व्यवसाय को प्रोत्साहित करने के लिए भारत सरकार वर्तमान में सब्सिडी भी प्रदान कर रही है। लेकिन इस बिजनेस को शुरू करने के लिए आपको सड़क के आसपास जगह ढूंढनी होगी। इसके अलावा आप शहर के व्यस्त इलाकों जैसे शॉपिंग मॉल, बस स्टैंड पर ev chargingstation स्थापित कर सकते हैं। अगर आपके पास पूंजी कम है तो सबसे पहले इलेक्ट्रिक बाइक चार्जिंग के लिए स्टेशन स्थापित करें। बाद में कारोबार बढ़ा तो चार पहिया वाहन chargingstation भी शुरू किए जा सकते हैं। लेकिन निश्चित रूप से इस व्यवसाय को शुरू करने से पहले आपको कुछ योजनाएं बनाने की जरूरत है। लेकिन इस बिजनेस को शुरू कैसे करें? वर्तमान में कई कंपनियां ईवी chargingstation बनाने के लिए फ्रेंचाइजी की पेशकश कर रही हैं। सभी आवश्यक सहयोग दे रहे हैं। उनसे संपर्क करें और वे आपको एक विशिष्ट व्यवसाय योजना से लेकर उपकरण तक सब कुछ प्रदान करेंगे।